Hello students, welcome to you all in your own channel English with Mokshita. और आज हम करने वाले हैं आपका 8th class first lesson the best Christmas present in the world का पार्ट नंबर थर्ड। ठीक है, दो पार्ट हमने कर लिए, दोनों पार्ट के कंप्रीहेंसिव चेक के जो क्वेश्चन आंसर है वो भी कर लिए हमने। आज हम थर्ड पार्ट करेंगे और साथ में इसके क्वेश्चन आंसर भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, I fold the letter again. अब लेटर खोला था जो ऑथर ने, जो लेटर खोला था ना मिस्टर जिम का, जो मिसिस जिम के लिए लिखा था, ठीक है, वो लेसन लेटर हमने कल पढ़ लिया था। सेकंड पार्ट में लेटर का डिस्क्राइब कर रखा है कि लेटर में क्या क्या था। आ, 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 फिर उसने लेटर पढ़ के क्या किया ऑथर ने, I fold the letter again, मैंने दोबारा से लेटर को फोल्ड कर लिया यानी बंद कर दिया। Slipped it carefully back into its envelope, मैंने दोबारा से उसके लिफाफे में डाल दिया उसको स्लिप बना के। ठीक है, I kept awake all night, मैं सारी रात जागता रहा। बाय मॉर्निंग, सुबह, I knew what I had to do, मुझे पता था कि मुझे क्या करना है। I drove into Bridport, मैं ब्रिडपोर्ट के लिए निकला। Just a few mile away, जो कि केवल कुछ ही मील दूर था। I asked a boy walking his dog, मैंने एक कुत्ते, सॉरी <laughs> मैंने एक बॉय से पूछा, वॉकिंग विद his dog, जो अपने डॉग के साथ पैदल चल रहा था, ने वॉक पे चल रहा था। मैंने एक बॉय से पूछा वेयर कॉपर ब्रिजेज वाज, कि कॉपर ब्रिजेज, कॉपर ब्रिजेज कहाँ हैं। House number twelve turn out to be nothing, जो हाउस नंबर ट्वेल्व था वो अब कुछ नहीं था, बल्कि क्या हो गया था, but a burnt out shell, एक सेल होता है खोल, कि बर्नट आउट होता है जो आग से जल जाए, ठीक है ना, आग से जला हुआ एक खोल था बस। The roof gaping, roof में गैप था, और window board up, board up होता है जिसके ऊपर जो कवर विद वुड होती है ना, जो लकड़ियों से ढक लिए, ढक लिए जाते हैं विंडो, ऐसे ढके हुए थे, ठीक है, वुड लकड़ी से फट्टों से ढके हुए थे window. I knocked at the house next door, मैंने अगले, अब जब हम किसी के घर जाते हैं वो नहीं मिलता तो हम पड़ोसियों से पूछते हैं ना कहाँ गया है, ठीक है ना। तो ऐसे ही ऑथर ने किया कि आई नॉक्ड, मैंने नॉक किया, खटखटाया दरवाज़ा, किसका, नेक्स्ट डोर, जो उसके नेक्स्ट डोर था, अगला दरवाज़ा था, उसको खटखटाया, उसके पड़ोसी को खटखटाया, ठीक है। And asked if anyone knew the whereabouts of a miss Mrs Jim McPherson. Uh Mrs J, Mrs McPherson क्यों लिखा, आ का मतलब यहाँ पे अननोन है, उसको सिर्फ नाम पता है वो लेटर देख के, वो पर्सनली नहीं जानता कि मिसिज मैकपर्सन कौन है, ठीक है, इसलिए ए लगाया है कि जो मिसिज मैकपर्सन है वो कहाँ है, कहाँ रहती है, तो उसके बारे में मैंने पूछा।
Oh yes said the old man in his slipper. एक बूढ़े आदमी जो स्लीपर पहने हुआ था उसने पूछा कि हाँ, ही न्यू हर वेल, कि वो उसको अच्छे से जानता है। ए लवली ओल्ड लेडी, एक प्यारी सी बूढ़ी औरत थी। He told me, उसने मुझे बताया। A bit muddle headed, muddle headed होता है कंफ्यूज्ड, कि वो थोड़ी सी कंफ्यूज रहती थी। But at her age she was entitled to be. Entitled to be का मतलब होता है हकदार होना, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या सेंस लगेगी कि इस उम्र में ऐसा होना स्वाभाविक है। वाजंट सी, क्या ऐसा नहीं था? A hundred and one year old, कि वो एक सौ एक वन, एक सौ एक साल की थी, बूढ़ी थी। She had been in the house when it caught fire, वो घर में ही थी जब घर को आग लगी। इट किसके लिए है? हाउस के लिए, कि जब इसमें आग लगी तो वो घर में ही थी। No one really knew, no one really knew how the fire had started, कि कोई नहीं जानता कि आग कैसे लगी, ठीक है। रियली मतलब वास्तव में कोई नहीं जानता कि आग कैसे स्टार्ट हुई, कैसे लगी। But it could well have been candle, candles, कि ये, अ, संभावना की जा रही है कि वो कैंडल से ही लगी होगी, मोमबत्ती से ही लगी होगी। She used candle rather than electricity, वो बिजली के बजाय, इलेक्ट्रिसिटी के बजाय कैंडल यूज करती थी। Because, क्योंकि शी ऑलवेज थॉट, क्योंकि वो हमेशा सोचती थी इलेक्ट्रिसिटी वाज टू एक्सपेंसिव, कि एक्सपे-, जो इलेक्ट्रिसिटी है, जो बिजली है, वो बहुत ज़्यादा महँगी है। The fireman had got her out in just in time, कि जो फायरमैन आए थे आग बुझाने के लिए तो उन्होंने उनको समय पर ही निकाल लिया। She was in a nursing home, अब वो नर्सिंग होम में है नाउ, अब। He told me, उसने मुझे बताया। बर्लिंगटन हाउस, बर्लिंगटन हाउस में on Dorchester road, Dorchester road पे जो बर्लिंगटन हाउस है उसमें नर्सिंग होम में अब वो है। On the other side of the town, town के दूसरी साइड, ठीक है। ये आपका थर्ड जो पार्ट था लेसन फर्स्ट का वो ख़त्म हो जाता है। इसके दो क्वेश्चन अब कंप्रीहेंसिव चेक में पूछे गए हैं कि why did author go to Bridport, author Bridport क्यों जाता है? द, हम क्या लिखेंगे, क्यों जाता है? मिसिस जिम को ढूँढने जाता है ना, उसका लेटर लौटाने। तो ऑथर वेंट, did में पूछा गया ना, तो पास्ट इंडेफिनिट है, तो डिड को हटा के हम वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा देंगे। पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है। द, तो कैसे लिखेंगे, the author went to Bridport because He wanted return the letter of Mrs Jim to her. ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं कि मिसिज जिम को वो लेटर लौटाने के लिए गया था, या हम ऐसे भी लिख सकते हैं the author went to Bridport in search of Mrs Jim McPherson and return her letter. ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखें, how old was Mrs MacPherson now. Mrs MacPherson अब कितने साल की थी? वेयर वाज शी, अब वो कहाँ थी? ठीक है, तो कैसे लिखेंगे, मिसिज मैकपर्सन वाज कितने साल की थी? देखो पैसेज में लिखा हुआ है मिसिज, आप लिखोगे क्वेश्चन में से उठा के, Mrs MacPherson was a hundred and one year old now. ठीक है ना, अब वो एक सौ साल की थी, एक सौ एक साल की थी। अब उसने पूछा है इसी क्वेश्चन में कि अब वो कहाँ रहती है, तो क्या लिखोगे आप, सी वाज, यहाँ से देखो पीछे से second line, she was in a nursing home in Burlington House on Dorchester Road. ठीक है, यहाँ तक लिख दोगे, यहाँ से लेकर she was in a nursing home in Burlington House on Dorchester Road. ठीक है, तो ये आपका थर्ड पैराग्राफ था। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका फोर्थ पार्ट करेंगे। Thank you.